नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Patel, director of Softamo education services private limited, फिर से आपका एक बार स्वागत करता हूँ Softamo के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर। हर बार की तरह इस बार भी कुछ अलग विषय, अलग टॉपिक के साथ आपके सामने उपस्थित होने जा रहे हैं। आज का यहाँ पे हमारा जो टॉपिक है वो बांग्लादेश की एक रेप्यूटेड यूनिवर्सिटी जिसका नाम है Shahabuddin medical college and hospital. लेकिन उससे पहले मेरा आप सबसे निवेदन है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर ले ताकि आने वाले दूसरे वीडियो के भी आपको बेनिफिट मिल पाए। तो चलिए दोस्तों, बात शुरू करते हैं Shahabuddin medical college and hospital. College के यहाँ पे लोकेशन की बात की जाए तो ढाका सिटी के अंदर आई हुई कॉलेज है। ढाका सिटी के अंदर जो गुलशन करके एरिया है वहाँ पे आई हुई कॉलेज है ये। ढाका सिटी की अगर बात की जाए तो वो बांग्लादेश का कैपिटल है। और दूसरा एक अगर चीज बात करेंगे यहाँ पे हम लोग तो पूरी दुनिया का सबसे बड़ा बंगाली स्पीकिंग सिटी भी इसको आप बोल सकते हैं। अगर यहाँ पे हम लोग ढाका के पॉपुलेशन की बात करेंगे तो करीबन पूरे ढाका जो रीजन है वहाँ का पॉपुलेशन इक्कीस पॉइंट सात मिलियन के आसपास का है। और इस पॉपुलेशन के साथ इसको आप आठवें नंबर का सबसे बड़ा सिटी बोल सकते हो पूरे विश्व में। और इसी पॉपुलेशन के हिसाब से अगर हम लोग डेंसिटी लेवल की बात करेंगे तो छठे नंबर का सबसे ज्यादा डेंसिटी वाला सिटी भी आप इसको बोल सकते हैं। अगर यहाँ पे ढाका रीजन की जी डी पी की बात की जाए तो पूरे विश्व में इसका जो नंबर है वो थर्टी नाइन्थ आता है। और अगर साउथ एशिया के अंदर बात करेंगे तो थर्ड नंबर पे इसका रैंक आप बोल सकते हो। अगर सिटी के एरिया की बात की जाए यहाँ पे तो करीबन करीबन तीन सौ प्लस स्क्वायर किलोमीटर का एरिया ये पूरा रीजन कवर करता है यहाँ पे। अगर यहाँ पे सिटी के क्लाइमेट कंडीशन की अगर बात की जाए, यहाँ पे हाईएस्ट टेम्परेचर जो है आपको वो करीबन बत्तीस डिग्री के आसपास का देखने को मिलेगा। और वहां पर भी अगर लोएस्ट टेम्परेचर की बात की जाए तो करीबन करीबन आपको चौदह डिग्री के आसपास का टेम्परेचर यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर यूनिवर्सिटी पहुंचने की बात की जाए कि यूनिवर्सिटी कैसे पहुंचा जा सकता है अगर इंडिया से ट्रैवल करते हैं, तो यहाँ पे हम लोग अगर बात करेंगे सबसे पहले तो दिल्ली से अगर आप फ्लाइट लेते हैं तो करीबन आपका दो से तीन घंटे का टाइम लगता है ढाका तक का। एंड जो ढाका इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वहां से आपको कॉलेज तक पहुंचने के लिए करीबन एक घंटे की रिक्वायरमेंट रहेगी। उसके अलावा आप दूसरा ट्रांसपोर्टेशन भी यूज कर सकते हो, जैसे बाय इंडिया आप अगर जा रहे हो तो बाय ट्रेन भी जा सकते हो या बाय बस भी जाना है तो कोलकाता से आप जा सकते हो। यहाँ पे अगर हम लोग अवेलेबल फ्लाइट्स की बात करेंगे कि कौन कौन सी फ्लाइट्स यहाँ पे अवेलेबल रहती है, तो यहाँ पे कई सारी कंपनीज की फ्लाइट्स की सर्विस अवेलेबल है। लाइक विस्तारा एयरलाइंस भी यहाँ पे जाती है, स्पाइस एयरलाइंस भी जाती है, एयर इंडिया एयरलाइंस भी यहाँ पे जाती है, इंडिगो एयरलाइंस भी जाती है, बांग्लादेश एयरलाइंस भी यहाँ पे रीच करती है। तो आपको यहाँ पे डिफरेंट कंपनीज की फ्लाइट के ऑप्शन भी अवेलेबल हो जाते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग कॉलेज की डिटेल की बात करेंगे तो यहाँ पे जो कॉलेज का नाम है वो है Shahabuddin Medical College Hospital. उसका एकेडमिक एफिलिएशन की बात करेंगे तो वो जो एफिलिएशन है वो यूनिवर्सिटी ऑफ ढाका के साथ। कॉलेज का अगर एस्टेब्लिशमेंट ईयर की बात करेंगे तो दो हज़ार दस के अंदर कॉलेज का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। यहाँ पे मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन की बात की जाए तो like other university in Bangladesh, ये यूनिवर्सिटी भी फुल्ली इंग्लिश मीडियम यूनिवर्सिटी है। इंटरनेशनल एक्रेडिटेशन की अगर यहाँ पे बात की जाए तो different kind of accreditation available है यूनिवर्सिटी के पास, लाइक एम सी आई या एन एम सी जो कि इंडिया के अंदर प्रैक्टिस करने के लिए रिक्वायरमेंट है उसके द्वारा भी एक्रेडिटेड है। उसके अलावा ई सी एफ एम जी से एक्रेडिटेड है जो कि यू एस के अंदर या गल्फ कंट्री के अंदर प्रैक्टिस करने के लिए रिक्वायर्ड है। उसके अलावा जी एम सी से एक्रेडिटेड जो कि यू के के अंदर प्रैक्टिस करने के लिए रिक्वायर्ड है। उसके अलावा ए एम सी से एक्रेडिटेड जो कि ऑस्ट्रेलियन मेडिकल काउंसिल है। उसके अलावा एम सी सी यानी कि कैनेडियन जो मेडिकल काउंसिल है उससे भी एक्रेडिटेड है। उसके अलावा एम सी एन जेड यानी कि जो न्यूजीलैंड में प्रैक्टिस करने के लिए रिक्वायर्ड है उससे भी एक्रेडिटेड है। तो एक्रेडिटेशन के बारे में कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको। यहाँ यहाँ पे कॉलेज का जो एक्रेडिटेशन है हॉस्पिटल के साथ, वहाँ पे different kind of departments available है जो कि आपको अच्छा खासा प्रैक्टिकल एक्सपोजर देने के लिए कैपेबल है। अगर यहाँ पे डिपार्टमेंट की बात की जाए तो पीडियाट्रिक्स डिपार्टमेंट यहाँ पे अवेलेबल है। उसके अलावा क्रिटिकल केयर मेडिसिन भी अवेलेबल है, endocrinology, E N T and head neck and ophthalmology, surgery, gynaecology, internal medicine, orthopaedics, plastic surgery department, psychiatrist department, उसके अलावा डर्मेटोलॉजी, ये सब डिपार्टमेंट यहाँ पे अवेलेबल है जो कि आपको काफ़ी अच्छा प्रैक्टिकल एक्सपोजर दे सकते हैं। यहाँ पे अगर कॉलेज की फीस या पैकेज के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे जो कंप्लीट पैकेज होता है जिसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें आप इंक्लूड बोल सकते हो, लाइक ट्यूशन फीस यहाँ पे है, B M and D C fees है, हॉस्टल एंड मेस चार्जेस है, सब मिला के अगर यहाँ पे हम लोग बात करेंगे तो forty four to forty eight lakh का आपका यहाँ पे टोटल बजट लगना है। और यहाँ पे जो है एक चीज आपको खास ध्यान रखनी है कि ये जो भी बजट है, ये टोटल जो पैकेज है जो कि forty four to forty eight lakh है, वो आपको तीन साल के अंदर कंप्लीट करना रहेगा। यहाँ पे अगर हम लोग Softamo ओपिनियन की बात करेंगे इस कॉलेज के बारे में तो one of the finest medical college and hospital आप इसको बोल सकते हो ढाका सिटी के अंदर। दूसरा, अगर हम लोग यहाँ पे मेडिकल एजुकेशन के बारे में बात करेंगे तो they maintain strict decorum and discipline. दूसरा, ये कॉलेज तक पहुंचना बहुत ही आसान हो जाता है। रीजन क्या है कि हाई कमीशन ऑफ इंडिया के भी नज़दीक ये कॉलेज आया हुआ है, उसके अलावा ढाका इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नज़दीक में आया हुआ है, तो ट्रांसपोर्टेशन इस कॉलेज का बहुत ही आसान हो जाता है अपने लिए। दूसरा, Shahabuddin मेडिकल हॉस्पिटल जो है उसका पाँच सौ प्लस बेडेड का केयर हॉस्पिटल है जो कि एक लीडिंग बोल सकते हो प्राइवेट हेल्थ सर्विस के अंदर बांग्लादेश के अंदर। वही चीज आपको यहाँ पे एन एम सी का जो नेक्स्ट का एग्जाम आ रहा है उसके अकॉर्डिंग प्रैक्टिकल एग्जाम यानी कि प्रैक्टिकल एक्सपोजर देने के लिए काफी ही ज्यादा बेहतर साबित हो सकता है। दूसरा, अगर Shahabuddin medical college and hospital की बात करेंगे तो दो सौ प्लस डॉक्टर्स का यहाँ पे स्टाफ अवेलेबल है। उसके अलावा चार सौ प्लस अदर स्टाफ भी यहाँ पे अवेलेबल रहता है। तो यहाँ पे एकेडमिक पार्ट के बारे में आपको कोई भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो I think दोस्तों आज जो भी इंफॉर्मेशन दिया है हमने आपको वो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहा होगा आपके लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। उसके अलावा लाइक ज़रूर से कर लें।
उसके अलावा फिर से निवेदन रहेगा मेरा आपसे कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर ले, ताकि आने वाले दूसरे वीडियो के भी आपको बेनिफिट मिल पाए। उसके अलावा हमारा चैट सेक्शन भी अवेलेबल है, जहां पे जाके आप हमारे काउंसलर से चैट पे भी बात कर सकते हैं। उसके अलावा जो दिया गया मेल आईडी है उसके ऊपर आप मेल करके भी अपने क्वेश्चन रेज कर सकते हो। उसके अलावा रिफ्लेक्ट जो नंबर हो रहा है वो नंबर के ऊपर आप कॉल भी कर सकते हो, कॉल के ऊपर भी आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, आपकी अच्छी सेहत एंड अच्छे करियर की शुभकामना के साथ इस वीडियो को यहाँ पे समाप्त करते हैं। धन्यवाद, टेक केयर।